Hello everyone, welcome to my YouTube channel accountancy by Akash Kaushik. आज की वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे chapter number four admission of a partner का क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन की ओर। तो यहाँ दिया गया है कि ए और बी कैरी कर रहे हैं एक बिजनेस को, एक पार्टनरशिप को। उसका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है इन दोनों का थ्री रेशियो टू। फिर उन दोनों की बैलेंस शीट दी गई है पूरे फर्म की। आगे हमें दिया गया है कि उन्होंने एडमिट किसको किया, सी को एडमिट किया एक अप्रैल 2023 को, और कितने शेयर के लिए, वन बाई एट्थ शेयर के लिए। फिर गुडविल दी गई है यहाँ पे, सी पैसा जो लाएगा किस चीज़ का, गुडविल का, वो कैश में लेकर आएगा, ये बताया गया है। सी जो कैपिटल का पैसा लाएगा वो कैश में लाएगा, वो कैपिटल का कितना पैसा लाएगा, पंद्रह हज़ार रुपये लेकर आएगा। तो यहाँ बोला गया कि आपको जर्नल एंट्री पास करनी है इन सभी की, और एक बैलेंस शीट भी बनानी है नए फर्म की, नई नई बैलेंस शीट बनानी है नए फर्म की, और determine the new profit sharing ratio भी आपको कैलकुलेट करना है। तो स्टार्ट करेंगे हम क्वेश्चन को। सबसे पहले इसकी वर्किंग कंप्लीट कर लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ हमें इसमें रिक्वायर्ड होगी आगे। ठीक है, स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन के अंदर इन्होंने पहले गुडविल की बात करी थी। तो गुडविल कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या-क्या दिया गया पहले वो समझेंगे। तो यहाँ देखेंगे हम अपना क्वेश्चन, यहाँ पर हमें गुडविल दे रखी है पूरे फर्म की twice, twice the average of the last three years profit. जो गुडविल है वो डबल होगी, ट्वाइस मतलब डबल होगी किसकी, जो भी एवरेज प्रॉफिट होगा लास्ट के तीन सालों का। और लास्ट के तीन सालों का एवरेज प्रॉफिट दे रखा, कैलकुलेट करना है हमें इक्कीस हज़ार, चौबीस और पच्चीस पाँच सौ पचास, ये हमें प्रॉफिट दे रखा है। इसका एवरेज निकालना है और उसको किससे मल्टीप्लाई करना है, टू से। तो फर्म की क्या आ जाएगी, गुडविल। स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो वर्किंग नोट फर्स्ट आप यहाँ देख रहे हैं। तो सबसे पहले नंबर पे हम जो कैलकुलेट करेंगे वो है एवरेज प्रॉफिट लास्ट के थ्री इयर्स का, average profit of last three years. अब लास्ट के तीन सालों का एवरेज प्रॉफिट क्या क्या होगा, तो यहाँ लिखेंगे इक्कीस हज़ार रुपये दियो दिया गया है, प्लस में चौबीस हज़ार रुपये और प्लस में पच्चीस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये। डिवाइड करते हैं जितने सालों का ये प्रॉफिट दिया है, वन टू थ्री, डिवाइड करेंगे थ्री से। ठीक है, फिर इनका टोटल करेंगे, ये आएगा सेवेंटी थाउजेंड फाइव सिक्सटी, सत्तर हज़ार पाँच सौ साठ।
तो यहाँ कितना आ गया आपका? तेईस हज़ार पाँच सौ बीस रुपये। तो ये क्या आ गया फर्म का एवरेज प्रॉफिट। सेकंड नंबर पे हम क्या निकालेंगे? गुडविल। गुडविल का फॉर्मूला क्या होता है? एवरेज प्रॉफिट। मैं एवरेज प्रॉफिट को एपी से कंसिडर कर रहा हूँ, यहाँ पे डिनोट कर रहा हूँ। तो average profit multiply purchase year. Average profit कितना है? Twenty three thousand five twenty multiply करेंगे परचेज ईयर, वो कितना है? टू। तो इनको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा? Forty seven thousand forty rupees. अब जब नया पार्टनर आया कि पूरे फर्म की गुडविल लेकर आएगा? नहीं, वो सिर्फ अपना शेयर लेकर आएगा। तो हम कैलकुलेट करेंगे किसका शेयर? न्यू पार्टनर का शेयर। तो थर्ड नंबर पे कैलकुलेट करेंगे न्यू पार्टनर का शेयर। न्यू पार्टनर कौन है? सी। क्या लिखेंगे? सीज शेयर ऑफ गुडविल। तो पूरे फर्म की गुडविल क्या थी? Forty seven thousand forty rupees multiply C कितने शेयर के लिए एडमिट हुआ है? वन बाई एट शेयर के लिए एडमिट हुआ है। तो यहाँ कैलकुलेट करेंगे तो सी का शेयर आ जाएगा five thousand eight hundred eighty rupees. अब ये जो पैसा है, गुडविल का पैसा, ये सी लेकर आएगा और इसका पैसा किसको मिलेगा? ओल्ड पार्टनर्स को मिलेगा। वो भी किस रेशियो में? सेक्रीफाइसिंग। ओल्ड पार्टनर कौन है? ए और बी को मिलेगा। वो भी किस रेशियो में? सेक्रीफाइसिंग रेशियो के अंदर। सेक्रीफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है? Old ratio minus new ratio. ठीक है, उसके बाद हमें देखना है कि नया रेशियो भी निकालना है। अब नया रेशियो तो यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं भाई। क्या? कैलकुलेशन ऑफ न्यू रेशियो। ठीक है, तो सबसे पहले ए और बी पार्टनर्स थे, हमें क्वेश्चन में दिया गया था कि जी ए और बी पार्टनर्स हैं, किस रेशियो में पार्टनर हैं? थ्री रेशियो टू में। ठीक है, फिर इसमें बोला गया था जी सी नया पार्टनर है, उसको एडमिट किया जा रहा है कितने शेयर के लिए? वन बाय एट्थ शेयर के लिए। तो अब इन सभी का नया रेशियो क्या होगा? तो बेटा केस नंबर वन है, जैसे कि हमने सीखा था, देखेंगे let the total profit share be one. फिर क्या लिखेंगे? रिमेनिंग शेयर। रिमेनिंग शेयर क्या होता है बेटा? वन माइनस नए पार्टनर का शेयर, नए पार्टनर का शेयर वन बाई एट, तो रिमेनिंग शेयर कितना आ गया? सेवन बाई एट। ये रिमेनिंग शेयर किसको मिलेगा? रिमेनिंग पार्टनर्स को। रिमेनिंग कौन है? पूरे फर्म का प्रॉफिट था वन, वन में से आपने सबसे पहले नए पार्टनर को प्रॉफिट का हिस्सा दे दिया, तो बच कितने पार्टनर गए? ए और बी, इनको मिलेगा किसमें? रिमेनिंग शेयर मिलेगा थ्री रेशियो टू में, तो ए और बी को ये शेयर मिलेगा। अब कैलकुलेट करेंगे न्यू रेशियो, कैलकुलेट किया जाएगा न्यू रेशियो ए बी और सी।
सी में लिखेंगे वन बाय एट्थ। फिर यहाँ क्या लिखा जाएगा, इन दोनों को कौन सा हिस्सा मिलेगा, बचा हुआ, बचा हुआ क्या है रिमेनिंग सेवन बाय एट। तो यहाँ लिखेंगे सेवन बाय एट, यहाँ पर भी सेवन बाय एट मल्टीप्लाई किस रेशो में ये मिलेगा, seven by eight three ratio two में मिलेगा। यहाँ लिखेंगे three by five two by five. आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ये आ जाएगा ट्वेंटी वन ओवर फोर्टी, यहाँ आप करेंगे फोर्टीन ओवर फोर्टी। जब रेशियो आपको कैलकुलेट करना होता है सभी का डिनोमिनेटर क्या होना चाहिए, सेम। इसको एट को फोर्टी बनाने के लिए हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव से। तो फाइव से न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई किया जाएगा, फाइव से डिनोमिनेटर में, ये आ जाएगा फाइव ओवर फोर्टी। तो बेटा नया रेशियो जो आ गया वो कितना आ गया, twenty one ratio fourteen ratio five. क्या ये बात क्लियर है? ये आ गया हमारा न्यू रेशियो। अब ये सारा जो बेसिक काम था हमने कर लिया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी जर्नल एंट्रीज करेंगे। तो जैसा कि हमारा फॉर्मेट पहले से तैयार है जर्नल एंट्री का, ठीक है। तो यहाँ पर पहली एंट्री की जाएगी कब, अप्रैल को, जिस दिन वो आया है पार्टनर्स लिखेंगे twenty twenty three April one. जब एक पार्टनर आया है तो बेटा वो पैसा लाया है किस चीज़ का, कैपिटल का और गुडविल का। तो एंट्री क्या करेंगे हम, कैश अकाउंट डेबिट, नए पार्टनर का नाम क्या है, सी। तो यहाँ लिखा जाएगा सीज कैपिटल अकाउंट। और जब नया पार्टनर गुडविल का पैसा लाता है तो उसे हम बोलते क्या हैं, to premium for goodwill account. फिर बीइंग करके नरेशन में हम इसको लिख देंगे कि हमने एंट्री किस चीज़ की की है, being C brings his share of capital and goodwill in cash. ठीक है, तो सी कैपिटल का कितना पैसा लेकर आया है, पंद्रह हजार रुपये हमें दिया गया था क्वेश्चन में। और गुडविल का कितना पैसा लाया है वो हमने कैलकुलेट किया था हमारे क्वेश्चन में, five thousand eight eighty लाया सी गुडविल का पैसा। यहाँ लिखेंगे five thousand eight hundred eighty rupees goodwill का पैसा लाया है। तो टोटल कैश कितना बिजनेस के अंदर आया, बीस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये। ठीक है बेटा, गुडविल का पैसा किसको मिलेगा, ओल्ड पार्टनर्स को, ओल्ड रेशियो में, है ना। तो यहाँ लिखेंगे अप्रैल वन, गुडविल का पैसा ओल्ड पार्टनर्स को अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। लिखेंगे प्रीमियम फॉर, क्या आएगा, premium for goodwill account debit to, किसको मिलता है ये, सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को। तो सी के आने से सेक्रीफाइस किस किसने किया, ए ने और बी ने। तो यहाँ लिखेंगे टू एज कैपिटल अकाउंट और यहाँ लिखा जाएगा टू B's capital account. Goodwill का कितना पैसा लेकर आया था सी? Five thousand eight hundred eighty rupees वो लेकर आया था। ये किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है बेटा? ओल्ड सेक्रीफाइसिंग रेशियो में, ओल्ड पार्टनर्स में सेक्रीफाइसिंग रेशियो में, being amount of C's share of goodwill transferred to old partners capital account in sacrificing ratio. अब सेक्रीफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला क्या था? Old ratio minus new ratio. Question में क्या न्यू रेशियो है? है ही नहीं, तो क्या होगा? थ्री रेशियो टू में ही बांट देंगे। तो थ्री टू में अगर बांटेंगे तो ये कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा थ्री फाइव टू एट, और यहाँ आ जाएगा बी में two thousand three hundred fifty two. ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन के अंदर दो हमें डिस्ट्रीब्यूटेबल आइटम गिवन है। ये हमारे लायबिलिटी साइड में जनरल रिजर्व गिवन है बीस हज़ार रुपये और यहाँ गुडविल गिवन है बीस हज़ार रुपये। तो अगर आप देखोगे तो जनरल रिजर्व हमारी कहाँ पे है? लायबिलिटी साइड में, और लायबिलिटी का बैलेंस क्या होता है? क्रेडिट। तो क्रेडिट से जनरल रिजर्व कहाँ जाएगा? डेबिट में। तो क्या लिखेंगे? General reserve account debit to. अभी डिस्ट्रीब्यूटेबल आइटम का जो पैसा मिलता है वो किसको मिलता है? जिन्होंने ये क्रिएट किया, यानी कि ओल्ड पार्टनर ने क्रिएट किया, वो भी ओल्ड रेशो में मिलेगा। To A's capital account to B's capital account. Goodwill का कितना पैसा था? बीस हजार रुपये। वो भी ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशियो कितना आएगा? बारह हजार, और कितना आ जाएगा? आठ हजार। बीइंग, बीइंग करके क्या लिखेंगे? General reserve transfer to being general reserve transferred to old partners, old partners capital account in old ratio. ठीक है, फिर क्या दिया गया था क्वेश्चन में? गुडविल। गुडविल क्या हो जाएगी? राइट ऑफ हो जाएगी। तो लिखेंगे अप्रैल वन। गुडविल बेटा कहाँ थी? एसेट साइड में थी। एसेट में यानी कि डेबिट बैलेंस, डेबिट से कहाँ जाएगी? क्रेडिट में। तो डेबिट में किन के अकाउंट से पैसा राइट ऑफ होगा? ओल्ड पार्टनर के अकाउंट से ही होगा। तो एज कैपिटल अकाउंट डेबिट, फिर बीस कैपिटल अकाउंट डेबिट टू कौन सा पैसा राइट ऑफ कर रहे हैं हम? गुडविल का पैसा। ठीक है, तो गुडविल थी कितनी? बीस हज़ार रुपये, और वो भी ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशियो। कितना है हमारा? तीन दो, तो बारह हज़ार रुपये ए के अकाउंट से, बी के अकाउंट से आठ हज़ार रुपये। Being goodwill written off, being goodwill written off. ठीक है, इसके बाद नई बैलेंस शीट बनानी है। जो नई बैलेंस शीट बनती है वो एडजस्टमेंट को देखकर ही बनती है। तो सबसे पहले तो आप देखेंगे कि पहले से जो बैलेंस शीट बनी हुई थी उसके अंदर क्या-क्या था। तो एसेट साइड से स्टार्ट करेंगे। कैश कितना था? पंद्रह सौ रुपये, फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़। तो यहाँ लिखा जाएगा कैश। कैश कितना था? फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ पहले से था। जब एक नया पार्टनर आया, जब एक नया पार्टनर आया तो कैश के अंदर वो क्या-क्या लेकर आया? कैपिटल के पंद्रह हज़ार रुपये लेकर आया और गुडविल के पाँच हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये लेकर आया। तो हम यहाँ लिख देंगे भाई पंद्रह हज़ार रुपये। जब एक नया पार्टनर आया पंद्रह हज़ार रुपये तो वो कैपिटल का पैसा लाया और फाइव थाउजेंड एट एट्टी किस चीज़ का पैसा लाया? वो गुडविल का पैसा लाया। तो टोटल पैसा कितना बिजनेस के अंदर है अब? वो है twenty two thousand three eighty. ठीक है, उसके बाद स्टॉक कितना है? अट्ठाईस हज़ार, उसमें कोई चेंज नहीं है। बाकी जितने भी एसेट्स हैं उनमें किसी भी तरह का चेंज नहीं है। तो स्टॉक कितना था? अट्ठाईस हज़ार रुपये का, तो वो उतना ही रहेगा। उसके बाद दे रखा है डेटर्स। डेटर्स कितना है? उन्नीस हज़ार पाँच सौ ही रहेगा। उसके बाद फर्नीचर कितना है? ढाई हज़ार रुपये का ही रहेगा। उसके बाद मशीनरी कितनी है? Forty eight thousand five hundred, उसमें भी कोई चेंज नहीं रहेगा। उसके बाद था गुडविल, वो जो राइट ऑफ कर चुके हैं हम। फिर है यहाँ पर लाइबिलिटी साइड में क्रेडिटर्स। क्रेडिटर्स कितना था? ग्यारह हज़ार आठ सौ, उसमें भी कोई चेंज नहीं आया। उसके बाद कैपिटल अकाउंट, सारी एडजस्टमेंट करने के बाद जो कैपिटल अकाउंट्स बचे हैं, यानी कि by balance to balance carry down करके वो आप लिखते थे। अब वो कैसे लिखेंगे तो यहाँ समझ लेंगे। हमारे पास पार्टनर कैपिटल अकाउंट तो है ही नहीं, तो यहाँ ए, ए का समझेंगे। ए की कैपिटल पहले क्या थी, तो हम यहाँ देखते हैं क्वेश्चन के अंदर ए की कैपिटल क्या थी। तो क्वेश्चन के अंदर दिया गया है ए की कैपिटल थी fifty one thousand four fifty, यहाँ लिखेंगे fifty one thousand four fifty. फिर यहाँ बी की कैपिटल भी लिख लेंगे और सी की भी, कंफ्यूजन खत्म।
बी की कैपिटल कितनी थी? Thirty six seven fifty. B की थी ना thirty six thousand seven fifty, तो यहाँ लिखेंगे thirty six thousand seven fifty. ये इनकी पहले की कैपिटल थी। अब जब नया पार्टनर आया, जब एक नया पार्टनर आया तो किस चीज़ का पैसा लाया था वो? वो गुडविल का पैसा लाया था। तो पार्टनर्स को ए को कितना पैसा मिला था? Three thousand two five hundred twenty eight rupees goodwill के पैसे मिले थे। और बी को कितने पैसे मिले थे? Two thousand three hundred fifty two. तो ये पैसे इन दोनों की कैपिटल अकाउंट में जोड़ देंगे। तो इनकी कैपिटल में ए के में जोड़ेंगे कितना? Three thousand five hundred twenty eight और बी में कितना जोड़ेंगे? Two thousand three hundred fifty two. ठीक है, उसके बाद प्लस करेंगे, ए को और कौन सा पैसा मिला होगा? ए को जनरल रिजर्व के कितने पैसे मिले थे? बारह हज़ार रुपये। और गुडविल का पैसा कितना राइट ऑफ हुआ था? बारह हज़ार। तो एक बार इनको यहाँ लिखेंगे प्लस बारह हज़ार रुपये मिले थे ए को किस चीज़ के? जनरल रिजर्व के। और इनके अकाउंट से कितना पैसा? बारह हज़ार रुपये राइट ऑफ भी हो गया था। ठीक है, फिर बी को, बी को जनरल रिजर्व के कितने पैसे मिले थे? बी को जनरल रिजर्व के बड़े मिले थे आठ हज़ार रुपये। और राइट ऑफ भी कितने हो गए? आठ हज़ार। तो यहाँ लिखेंगे जी आठ हज़ार रुपये मिले थे बी को और राइट ऑफ भी कितने हो गए? आठ हज़ार। सी जब आया था वो कितना पैसा लेकर आया था? पंद्रह हज़ार रुपये। यहाँ भी लिख सकते हैं डायरेक्ट, आप बाहर भी लिख सकते हैं। यहाँ लिखेंगे, इनको सॉल्व कर देंगे तो इसकी कैपिटल, ए की कैपिटल आ रही है fifty four thousand nine hundred seventy eight, सारी एडजस्टमेंट या सब कुछ करने के बाद। बी की कैपिटल है thirty nine thousand one hundred two और सी की सेम कैपिटल बाहर आ जाएगी, इसमें कोई एडजस्टमेंट हुई नहीं है। ये है पंद्रह हज़ार रुपये। सारा क्वेश्चन हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, टोटल, टोटल आएगा one lakh twenty thousand eight eighty. यहाँ पर भी लिखा जाएगा one lakh twenty thousand eight eighty. आपको इस क्वेश्चन में किसी भी तरह का डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.